सब्सक्राइब कीजिए Royal Teacher को एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए। shala darpan पर स्माइल टू टैब में गृह कार्य इस प्रकार दें, प्रत्येक शिक्षक के लिए अति आवश्यक प्रति सप्ताह। जी हाँ साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि वर्तमान परिस्थितियों को नज़र में रखते हुए यानी कोविड नाइन्टीन को ध्यान में रखते हुए जहां नियमित कक्षा शिक्षण नहीं चल रहा है, ऐसे में राजस्थान सरकार द्वारा बच्चों की पढ़ाई खराब नहीं हो, उनका नियमित अध्ययन जारी रहे, कई तरह के प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं, जिसमें हम एक ये भी कह सकते हैं स्माइल प्रोग्राम चालू किया गया है, जिसका नया वर्जन नवंबर में स्माइल टू पॉइंट जीरो भी लागू किया गया है। आप सभी जानते हैं कि shala darpan पर भी एक टैब नई जारी की है जिसका नाम है स्माइल टू। इस टैब के अंतर्गत प्रत्येक शिक्षक को यानी हमारे विद्यालय में जो शिक्षक है प्रत्येक शिक्षक की क्लास टीचर मैपिंग होती है और उसके साथ ही उनको अपनी जो स्टाफ विंडो है जहां पर्सनल उनकी आईडी लगती है, जहां से वो अपनी लीव स्वीकृत करवाते हैं या लीव की एप्लीकेशन देते हैं, उस विंडो से उनको प्रत्येक बच्चे का प्रति सप्ताह है वो गृह कार्य भी देना होगा। कैसे देंगे वो भी आज के इस वीडियो में बताऊंगा। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं स्टूडेंट वीकली प्रोग्रेस डिटेल, यानी प्रति सप्ताह बच्चे को गृह कार्य देना है, वो किस प्रकार देना है और साथ ही विद्यार्थी से फोन पर बात करने की दिनांक भी आपको यहाँ पे लिखनी होगी। अर्थात आप सभी जानते हैं प्रति सप्ताह जो हम गृह कार्य देते हैं, जो आदेश आया था कि कक्षा एक से पाँच तक के जो शिक्षक है वो प्रति सप्ताह एक बार, सप्ताह में एक बार गृह कार्य देने के लिए जाएंगे और छः से आठ के लिए जो शिक्षक है वो सप्ताह में दो बार गृह कार्य बच्चों को देंगे। उनकी डिटेल आपको अब shala darpan पे ऑनलाइन भी करनी होगी और अपनी पर्सनल लॉगिन आईडी से करनी होगी। गृह कार्य किस प्रकार देना है, कौन सी डेट कैसे फीड करनी है, आज के इस वीडियो में जानेंगे। वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, अंत तक जरूर देखें। बात करते हैं shala darpan की, तो दोस्तों मैं आपको ले चलता हूँ सबसे पहले shala darpan पे। सबसे पहले दोस्तों हमें आ जाना है अपने विद्यालय लॉगिन के अंतर्गत। अगर आपके संस्था प्रधान है तो संस्था प्रधान विद्यालय लॉगिन में आ जाएंगे और यहाँ से स्टाफ टैब में जाकर प्रत्येक टीचर की मैपिंग करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टाफ टैब खोलने के बाद यहाँ पे देखिए क्लास टीचर मैपिंग, प्रत्येक क्लास के क्लास टीचर की यहाँ से हम मैपिंग कर लेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ से मैंने मैपिंग की है, वो पहले से शो हो रही है, आपके शो नहीं होगी। आपको क्या करना होगा, यहाँ पे जो भी टीचर है उसका नाम यहाँ से सेलेक्ट कर लेना होगा। यहाँ से आप जब सेलेक्ट कर लेंगे तो जो टीचर है, जिस क्लास का क्लास टीचर है, वो नाम यहाँ पे शो हो जाएगा और नीचे सेव बटन का ऑप्शन आएगा, आप इसको सेव कर दीजिए। संस्था प्रधान का काम यहाँ पे समाप्त हो जाता है। अब आता है प्रत्येक टीचर का काम, यानी यूं कहें कि संस्था प्रधान जब क्लास टीचर की मैपिंग कर देते हैं तो उसके बाद जो शिक्षक है उनके लिए काम आ जाता है कि अब वो वीकली स्टूडेंट की रिपोर्ट है वो आपको shala darpan पे चढ़ानी है प्रत्येक शिक्षक के लिए प्रति सप्ताह। वो अब यहाँ से आपको स्टाफ विंडो में जाना होगा। यहाँ से स्टाफ विंडो आप खोल लीजिए। स्टाफ विंडो आपकी पर्सनल होती है, आपकी खुद की है। इसको खोलने पर आपके सामने स्माइल का एक टैब आएगा जो मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। यहाँ से स्टाफ लॉगिन का बटन है, आप लॉगिन कर लीजिए। मैं लॉगिन करने के बाद फिर आपसे मिलता हूँ।
आप देख सकते हैं दोस्तों मैं लॉगिन हो चुका हूं अपने पर्सनल लॉगिन आईडी पे। यहाँ पे आपको राइट लेफ्ट साइड में तीन डॉट दिखेंगे, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही यहाँ देखिए स्माइल नाम का एक टैब नज़र आ जाएगा। मैं आपको दिखा रहा हूँ आपको जो गृह कार्य देना है प्रत्येक बच्चे को वो किस प्रकार देंगे। सबसे पहले जब हम इस टैब को ओपन कर देते हैं तो हमारे सामने तीन तरह के ऑप्शन नज़र आ जाएंगे। स्माइल क्लास टीचर डिटेल, यहाँ से आपको कौन कौन सी क्लास दी गई है उसकी डिटेल आपको यहाँ शो हो जाएगी। मैं खोल कर दिखा देता हूँ। तो ऊपर की साइड में हमें अपनी डिटेल दिखेगी और नीचे की साइड में जो हमें क्लास दी गई है संस्था प्रधान द्वारा वो क्लास यहाँ पे शो होगी और उनके स्टूडेंट भी यहाँ से शो हो जाएंगे। पहले तो सबसे पहले यहाँ पे आप नंबर ऑफ स्टूडेंट चेक कर लीजिए सही है या नहीं है, और साथ ही अगर इसमें बदलाव चाहते हैं तो संस्था प्रधान से आप संपर्क कर सकते हैं। नेक्स्ट की बात करते हैं ऑप्शन की, तो स्माइल टू टैब में आपको जाना है। ये चेक करने के बाद अब आती है स्माइल टीचर स्टूडेंट मैपिंग की, ठीक है, यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। स्टूडेंट एसेस इंफॉर्मेशन में सबसे पहले आपको क्लास वही सेलेक्ट करनी है जो आपको दी गई है, वही शो होगी यहाँ पे। जैसे मैं यहाँ पे फर्स्ट क्लास कर लेता हूँ और सेक्शन कर देता हूँ आपके सामने और शो बटन पे क्लिक कर देता हूँ। शो बटन पे क्लिक करते ही यहाँ फर्स्ट क्लास में जितने भी बच्चे होंगे उनकी पूरी डिटेल मेरे सामने आ जाएगी। अब यहाँ से आपका काम शुरू होता है गृह कार्य देने का, कि सबसे पहले तो आपको डिटेल चेक करनी है, एस आर नंबर है, विद्यार्थी का नाम है, अभिभावक का नाम है, मोबाइल नंबर है। ये सारे दोस्तों shala darpan से ही फैच है। इसमें किसी प्रकार की अगर मिस्टेक है या आपको करेक्शन लगता है तो संस्था प्रधान से आप मिल सकते हैं। अब बात आती है विद्यार्थी का शिक्षण सामग्री से अधिगम का माध्यम, यानी शिक्षण सामग्री वो किस माध्यम से प्राप्त कर रहा है। जैसे मैंने ये तीनों भरे हैं, और साथ ही विद्यार्थी का गृह कार्य प्राप्ति का माध्यम, गृह कार्य वो कैसे ले रहा है, तो शिक्षण प्राप्ति का माध्यम आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ देखिए कई तरह के ऑप्शन आ रहे हैं, जैसे डिजिटल व्हाट्सएप द्वारा, नॉन डिजिटल केवल कार्य पुस्तिका या पाठ्य पुस्तक द्वारा, किसी प्रकार से नहीं ले रहा है या किसी प्रकार से नहीं ले रहा है, विद्यार्थी का पलायन है या परिवार का पलायन हो गया है या किसी प्रकार से नहीं ले रहा है, कोई अन्य कारण है। तो अगर गृह कार्य ले रहा है व्हाट्सएप के द्वारा तो आपको ये सेलेक्ट करना है। अगर नॉन डिजिटल द्वारा ले रहा है तो कार्य पुस्तिका के द्वारा ये ये सेलेक्ट कर दीजिए जो मैंने आपको करके अभी दिखाया, नॉन डिजिटल। साथ ही दोस्तों हम उनको घर जाकर भी गृह कार्य दे रहे हैं तो क्या सेलेक्ट करना है, अब पास में आ रहा है वो भी मैं आपको बताऊंगा कि विद्यार्थी का गृह कार्य प्राप्ति का माध्यम, गृह कार्य कैसे प्राप्त कर रहा है। तो गृह कार्य प्राप्ति अगर व्हाट्सएप द्वारा कर रहा है तो व्हाट्सएप विद्यालय आकर, अब विद्यालय बच्चों को बुलाना नहीं है। साथ ही विद्यार्थी के पास कार्य पुस्तिका है, अगर एक और दो है तो उसके पास कार्य पुस्तिका भी नहीं है, किसी प्रकार से नहीं या अन्य माध्यम दूसरे विद्यार्थियों द्वारा या घर जाकर, तो आप ये सेलेक्ट कर सकते हैं अगर घर जाकर आप गृह कार्य दे रहे हैं तो। और साथ में इसको यहाँ से आप इसको सबमिट कर दें। जब ये सबमिट हो जाए तो रिकॉर्ड सेव सक्सेसफुली का आपके पास मैसेज आ जाएगा, तो इसको क्लोज कर दीजिए।
इस प्रकार दोस्तों एक एक बच्चे का एक एक क्लास का जो क्लास आपको मिली है उसका पूरा विवरण आपको यहाँ पे दर्ज करना होगा। जितने भी बच्चे हैं उस सभी का एक एक का माध्यम का यहाँ दर्ज कर दीजिए कैसे ले रहा है। अब बात आती है विद्यार्थियों को गृह कार्य कब कब दिया गया है उसकी डेट। तो यहाँ से आपको क्या करना है, राइट साइड में और ऑप्शन आ रहे हैं, खोल लेना है वीकली वाला। ये देखिए स्माइल, स्माइल का टैब ऑन कीजिए। अब है स्टूडेंट वीकली डिटेल, इसको खोल लीजिए आप स्टूडेंट वीकली डिटेल को। वीकली डिटेल को खोलने के बाद यहाँ से आपको क्लास सेलेक्ट कर लेनी है। अब क्लास सेलेक्ट करने के बाद आपको करना है सेशन सेक्शन सेक्शन यहाँ पे, उसके बाद ईयर, ईयर सेलेक्ट कीजिए दो हज़ार बीस। अब मंथ, मंथ आपको सेलेक्ट करना है कि किस मंथ का आप एंट्री कर रहे हैं, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल। अब यहाँ आप जिस महीने की एंट्री कर रहे हैं वो महीना सेलेक्ट कर दीजिए, जैसे मैं दिसंबर सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद दिसंबर में कौन से वीक की आप कर रहे हैं, अब फर्स्ट वीक मैं आपको दिखा देता हूँ, फर्स्ट वीक की एंट्री और शो डिटेल। शो डिटेल पे जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे वही डाटा वापस हमारे पास आ जाएगा। ये देखिए जिस जिस बच्चे को हमें गृह कार्य देना है वो यहाँ शो हो जाएगा। जो बच्चे हैं, अब यहाँ पे आपसे प्रश्न पूछा जाएगा, ये विद्यार्थी के होमवर्क कार्यपुस्तिका के माध्यम से जांच का माध्यम, किस माध्यम से आप जांच कर रहे हैं। विद्यार्थी के होमवर्क की जो जांच हो रही है वो डिजिटल व्हाट्सएप द्वारा कर रहे हैं, विद्यालय आकर या शिक्षक द्वारा घर जाकर, किसी प्रकार से नहीं, विद्यार्थी द्वारा गृह कार्य नहीं किया गया है या किसी प्रकार से नहीं, शिक्षक द्वारा गृह कार्य की जांच नहीं की गई है। तो हम अगर घर जाकर कर रहे हैं तो ये सेलेक्ट करेंगे, और व्हाट्सएप द्वारा कर रहे हैं तो ये करेंगे। अगर विद्यार्थी ने गृह कार्य नहीं किया है तो ये, तब विद्यार्थी शिक्षक द्वारा घर जाकर मैं सेलेक्ट कर लेता हूं। और विद्यार्थी के रिकॉर्ड का संग्रहण किस प्रकार हो रहा है, यानी जो बच्चा गृह कार्य कर रहा है उसका संग्रहण इकट्ठा पोर्टफोलियो हम किस प्रकार बना रहे हैं, जैसे डिजिटल व्हाट्सएप द्वारा कार्यपुस्तिका के पेज की फोटो है, या डिजिटल व्हाट्सएप द्वारा व्हाट्सएप पे साझा किया गया पेज है कोई, या नॉन डिजिटल कार्यपुस्तिका की जांच है, नॉन डिजिटल दिए गए नोटबुक या प्रपत्र की जांच है। अगर बच्चे के पास कार्यपुस्तिका नहीं है और हम घर जाकर कार्य दे रहे हैं तो नॉन डिजिटल आएगा। कार्यपुस्तिका तो नहीं है तो अगर जो गृह कार्य दे रहे हैं उसके ऊपर यहाँ आएगा। अगर वो बच्चा व्हाट्सएप के द्वारा गृह कार्य साझा कर रहा है तो ये आ जाएगा। व्हाट्सएप कार्यपुस्तिका के पेज फोटो की फोटो भेज रहा है तो यहाँ अब आपको नॉन डिजिटल कर दिया है मैंने। और साथ में मैं आपको दिखा देता हूँ विद्यार्थी से फ़ोन करने की बात करने की दिनांक। फ़ोन पर जब हम बात करते हैं बच्चे से तो उसकी दिनांक भी आपको यहाँ पे लिखनी है कि उस बच्चे से कब बात की गई। जब ये कर देंगे और आपको उसको सबमिट कर देंगे।
ये कार्य भी दोस्तों आपको प्रत्येक बच्चे का अलग अलग करना होगा। और ये जो मैंने वीक बताया है वो इस वीक के अनुसार प्रत्येक बच्चे का वो कब बात की गई उस बच्चे से, वो वीक सेलेक्ट करके आपको काम करना है। इतना करने के बाद दोस्तों शिक्षक का कार्य खत्म हो जाएगा। शिक्षक अपना काम खत्म करने के बाद संस्था प्रधान को सूचित कर देगा कि संस्था प्रधान अपने कार्य की जांच कर सकते हैं। संस्था प्रदान करने के लिए स्माइल टू टैब आपके सामने नजर आ रहा है स्कूल लॉगिन में। स्माइल टू टैब खोलने के बाद यहाँ है क्लास टीचर स्टूडेंट मैपिंग, ये खोल लेंगे। ये खोलने के बाद यहाँ पे क्लास शो हो जाएगी। ये देखिए मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। अब संस्था प्रधान जिस का क्लास की कार्य की जांच करना चाहते हैं वो यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, सेक्शन यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और टीचर यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे कि फर्स्ट क्लास किस बच्चे को दी गई है और यहाँ से शो बटन पे क्लिक कर देंगे। शो बटन पे क्लिक करते ही यहाँ पे देखिए जो बच्चे को गृह कार्य दिया गया है वो सारा यहाँ पे शो हो जाएगा, किस माध्यम से दिया गया है, उसके अभिभावक का नाम, मोबाइल नंबर, विद्यार्थी का शिक्षण सामग्री से अधिगम का माध्यम क्या है, विद्यार्थी का गृह कार्य का प्राप्ति का माध्यम क्या है। तो साथियों ये थी पूरी प्रोसेस जो मैंने आपको दिखाई कि स्माइल टू टैब के अंतर्गत प्रत्येक शिक्षक को कैसे काम करना है और गृह कार्य कैसे देना है। धन्यवाद साथियों, वीडियो को जरूर लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन को जरूर दबाएं एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।